सब्सक्राइब कीजिए रोहित सांगवान चैनल को और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नेक्स्ट वीडियो पहुँचे सबसे पहले आप तक।
नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। पहले तो आप सभी का धन्यवाद कि आप चैनल को इतना सपोर्ट करते हैं, लाइक करते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गाय भैंस के दूध का आकलन, वो भी पूरे ब्यात का हम एक ही दिन कैसे करें। तो देखिए, यदि हम इसके लिए कोई एक निश्चित फार्मूला बनाएँ तो हो सकता है हमारे दिमाग में आए कि हम आकलन नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है पशु अच्छा हो और वो हमारे आकलन से ज़्यादा भी दूध दे सकता हो, या फिर पशु अच्छा है लेकिन वो किसी बीमारी से ग्रस्त हो जाता है जिससे हो सकता है वो हमारे आकलन से कम ही दूध दे पाए। तो देखिए, ये बातें तो होती हैं, लेकिन यदि हम आकलन के बारे में बात करें कि हम आकलन कैसे करें, तो हम एक बहुत ही छोटे से जो ट्रिक है, यानी कि कहें फार्मूला है, तो उस फार्मूले से हम पहले ही उसके पूरे ब्यात का दूध का जो है वो आकलन हम कर सकते हैं। तो देखिए, यदि हम आकलन की बात करें तो हमने एक पिछली वीडियो में बात किया था कि यदि पशु को एक किलोग्राम दूध है तो यदि उसके पूरे 300 दिन के यदि हम एवरेज निकालें तो हमें केवल 600 ग्राम ही हमें एवरेज में देखने को मिलेगा। यानी कि जो उसका जो हाईएस्ट मिल्क यील्ड है उसका 60 परसेंट ही उसकी जो एवरेज है वो बन पाती है। तो इसका मतलब यदि कोई पशु हाईएस्ट जो मिल्क यील्ड है वो 10 लीटर ही बनाता है या फिर 10 किलोग्राम ही बनाता है पर डे के हिसाब से, तो उसके पूरे दूध, पूरे ब्यात का जो दूध है वो उसको यदि हम 180 से गुना करेंगे तो वो लगभग 1800 किलोग्राम हो जाता है। तो इसका मतलब यदि किसी पशु का जो हाईएस्ट मिल्क यील्ड है पर डे, तो उसको हमने केवल 180 से ही गुना करना है। अब जैसे हम मान लें किसी भैंस को हाईएस्ट जो मिल्क यील्ड है पर डे वो 10 किलोग्राम रहता है, तो हम उसको यदि 180 से गुना करें तो वो हो जाता है 1800 किलोग्राम। तो इसका मतलब लगभग उस पशु को जो पूरे ब्यात में है जो उसका दूध है वो 1800 किलोग्राम होना है। और यदि किसी भैंस के highest milk yield per day 20 kilogram है तो उसका हम 180 से गुना करें तो वो 3600 किलोग्राम हो जाता है। तो इसका मतलब 20 किलोग्राम दूध देने वाली जो पशु है, भैंस है, उसके पूरे ब्यात का जो दूध है वो 3600 किलोग्राम होने वाला है। तो इसी प्रकार हम और यदि हम एग्जाम्पल देखें, जैसे किसी पशु को अधिकतम जो पर डे यानी कि प्रतिदिन का जो दूध की मात्रा है वो 12 किलोग्राम है, तो उसके पूरे ब्यात का लगभग 2100 से 2200 किलोग्राम हो जाना है। इसी प्रकार यदि 14 kilogram highest milk yield per day है तो वो लगभग 2500 किलोग्राम पूरे ब्यात का हो जाना है। और इसी प्रकार 16 किलोग्राम पर डे है तो वो उसमें 2800 या 2900 किलोग्राम के लगभग हो जाना है। इसी प्रकार यदि 18 किलोग्राम है तो उसको 3240 किलोग्राम पूरे ब्यात का जो दूध है वो होने वाला है। इसी प्रकार 20 किलोग्राम है तो 3600 और इसमें लगभग इसलिए लगाना पड़ता है क्योंकि हो सकता है कोई पशु डिलीवरी के महीने से डेढ़ महीने के अंदर ही वो गाभिन हो जाता है, या फिर दो से ढाई महीने में गाभिन हो जाता है, या फिर तीन से चार महीने में गाभिन हो जाता है, या फिर इससे भी ज़्यादा जो टाइम लगा देता है, तो उसमें जो दूध की मात्रा वो कम ज़्यादा हो सकती है। तो इसलिए हम यदि आकलन के तौर पर देखें तो बहुत ही छोटा मेथड है वो हम अप्लाई कर सकते हैं, जिसको हम आम अमूमन सही भी मिल पाते हैं। जो उसका पर डे का जिस भी पशु का हम देख रहे हैं तो उसका जो हाईएस्ट मिल्क यील्ड है एक दिन का, उसको आपने 180 से गुना करनी होती है ताकि आपको उसके पूरे ब्यात का जो दूध है उसका आकलन हो जाए। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने इसको पसंद किया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो पहुंचे सबसे पहले आप।